साथियों, आज मैं आपके लिए एक बेहद शानदार केस ढूंढ कर लाया हूँ। आज मैं आपको बताऊंगा hypothermia से पशु आखिर क्यों मर जाता है, उसको हमें डायग्नोसिस करने में ऐसी कौन सी दिक्कत आ जाती है, ऐसी कौन सी दवा हमें लगा देनी चाहिए जिससे hypothermia वाला ग्रसित पशु बच सके, कोई भी काल बच सके आसानी से। लेकिन हमारे कुछ कुछ ऐसी दवाइयाँ नहीं रहती और हमारे डायग्नोसिस में कुछ गलतियाँ आ जाती जिनकी वजह से हम इन पशुओं को फिर बचाना बेहद मुश्किल हो जाता है और फिर देखते ही देखते हमारी आंखों के सामने यह पशु मर जाते हैं। देखिए, इस जो Calf है इसका टेम्परेचर आ रहा है 95। जब मुझे कॉल आया कि सर एक गाय का Cow है जिसका टेम्परेचर 95 आ रहा है और इसका दिन में ट्रीटमेंट किया गया था, यह दिन में खड़ा था और दिन में जब इसका ट्रीटमेंट किया गया तो इसको इंजेक्शन की सुइयां लगाई गई, उसमें इनको एंटीबायोटिक लगाया गया, साथ ही साथ इसका टेम्परेचर हाई था तो इसको मेलोक्सिकैम एंड पैरासीटामोल का इंजेक्शन भी लगाया गया ताकि इसका टेम्परेचर कम हो। लेकिन उस स्थिति में इसका टेम्परेचर अब इतना डाउन हो गया है कि यह नीचे लेट गया है और मानो ऐसा लगता है कि यह मर गया है, लेकिन इसकी सांसें अभी भी चल रही है। लेकिन मैंने डायग्नोसिस करके उसको तुरंत बता दिया मेरे सब्सक्राइबर भाई को कि अब यहाँ से इसको बचाना बेहद मुश्किल हो जाएगा और अब ये यहाँ से नहीं बचेगा। फिर भी उन्होंने कहा कि सर ठीक है, आप जो बताइए लगा के देखते हैं। तो फिर भी मैंने इसका ट्रीटमेंट उनको बताया क्योंकि अब बहुत देर हो चुकी थी, ये Calf घंटे दो घंटे से लेटा हुआ था और आप इसकी स्थिति को देखिए, पूरा मानो कुछ है ही नहीं, बस इसकी आंतों को देखिए, इसके पेट को देखिए, थोड़ा थोड़ा हिला रहा है, हल्की हल्की सांस ले रहा है। मेरे द्वारा बताया गया जब उन्होंने ट्रीटमेंट किया तो भी यह नहीं बचा। यह क्यों नहीं बचा? क्योंकि काफ़ी देर हो चुकी थी और अब इसको कोई भी दवा काम नहीं करेगी। यहाँ पर एक गलती यह हुई कि एक इंजेक्शन नहीं था उनके पास, जो शायद लगा देते तो शायद यह खड़ा हो पाता, लेकिन शायद ईश्वर की क्या इच्छा, इसको नहीं बचाना था। डायग्नोसिस में हमने सब कुछ चेक कर लिया, डायग्नोसिस में हमें पता चल गया कि यह hypothermia का केस है। यह ना तो विटामिन डेफिशिएंसी है, ना अनेबल टू स्टैंड है, ना Hypomagnesemia है। क्योंकि जब इसके मुंह को खोलकर देखा गया तो इसके मुंह की जो मेम्ब्रेन रहती है, जिसके मुंह की जो म्यूकस रहती है, इसके जो दांत रहते हैं, दांत के नीचे जो चमड़ी रहती है, मानो इसका पूरा मुंह एकदम से काला हो गया। इसको डायग्नोसिस करने के लिए आप सबसे पहले इसका टेम्परेचर चेक करें। अगर टेम्परेचर 95, 94 या 93 फ़ारेनहाइट आता है तो समझ लीजिए hypothermia का केस है और इसको हमें केवल hypothermia का ही ट्रीटमेंट करना पड़ेगा।
पशु लेट जाता है hypothermia में, पशु के मुंह से पानी चलने लगता है, पशु की सभी मेम्ब्रेन काली पड़ जाती है। पशु जब लेटता है तो afhara आ जाता है और पशु बिल्कुल भी हिल डुल नहीं पाता है। उसको जब खड़ा करते हैं तो वह खड़ा भी नहीं हो पाता है क्योंकि उसका टेम्परेचर बहुत डाउन चला जाता है। उसका जो ब्लड है वह रुक जाता है। ब्लड रुकने के कारण पशु की फिर डेथ हो जाती है। तो आप इसका डायग्नोसिस कैसे करेंगे? टेम्परेचर अगर बहुत ही ज़्यादा डाउन है तो समझ लीजिए कि hypothermia का केस है। अगर उसके मुंह की सभी झिल्लियाँ काली पड़ जाए तो समझ लीजिए डेथ के बहुत निश्चित है और इसकी अब डेथ होने वाली है। देखिए हल्की हल्की सांस ले रहा है। तो साथियों यही इसके सिम्टम्स आते हैं। और अगर पशु नीचे लेट जाता है तो उसको afhara भी आता है, उसके मुंह से लार बहने लगती है और जब मुंह से अगर पानी निकलने लग जाता है तो उस पशु को बचाना फिर बेहद मुश्किल हो जाता है। यहाँ पर एक चूक हुई कि इनके पास इंजेक्शन रेडिमा या रिमोट वेट नहीं था, जो शायद लग जाता तो इसकी जान बच सकती थी। इसको फिर भी हमने कैल्शियम सबकट लगवाया था, इसको हमने dexamethasone injection two M L I V लगवाया था, इसको हमने इंजेक्शन tribivet tonofosfan और डेक्सट्रोज इसको आई वी लगाया था क्योंकि शायद ये बच सके। और हमने इसको एंटीबायोटिक और हमने इसको इंजेक्शन सेप्ट्रिक्सम सल्बेक्टम 500 एम जी का इंजेक्शन लगवाया था। अगर आपके पास ये ना हो तो आप मोनोसेफ एस बी भी लगा सकते हो और अगर ये ना मिले तो आप एनरोफ्लोक्सासिन भी लगा सकते हो। हमने इसको एंटीबायोटिक भी दिलवाया। यहाँ पर आपको बुखार उतारने की दवा कोई भी नहीं लगानी है। और हमने इसको डेक्सामेथासोन दो से तीन एम एल आई भी लगवाया डायरेक्ट। कई भाइयों के मन में एक डाउट होगा कि हमने यहाँ पर रेडिमा या रिमोट वेट इंजेक्शन लगाने को क्यों बोला था, क्योंकि रेडिमा या रिमोट वेट इंजेक्शन लगाने से पशु का ब्लड सर्कुलर बढ़ जाता है, यानी अगर उसका ब्लड रुका हुआ है, रुक जाता है तो वह उसके कारण ब्लड चलने लगता है, सारे शरीर में वह दौड़ने लगता है, खींचा होने लगता है, जिससे पशु के बचने के बहुत ही ज़्यादा आसार बन जाते हैं। तो आप ऐसे केस में रेडिमा या रिमोट वेट इंजेक्शन लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आती, इससे आपके रिजल्ट भी अच्छे बढ़ते हैं। तो साथियों यह था हमारा hypothermia के ऊपर वीडियो, क्योंकि आज यह बहुत ही शानदार केस था और इसका एक इंजेक्शन की न वजह मिलने की वजह से इसकी डेथ हो गई और यह डेथ के निश्चित उसी टाइम पे आ गया था कि इसकी सभी मुख्यस काली पड़ गई। तो देखते रहिए हमारे चैनल को और सब्सक्राइब करते रहिए, क्योंकि ऐसे ही हेल्पफुल कंटेंट हमारे चैनल पर आपको मिलते हैं।